Hello guys, welcome back. हमने external genitalia ऑर्गन को पढ़ लिया है। अब उन्हीं external genitalia ऑर्गन की ब्लड सप्लाई आपने पढ़नी है, ठीक है। कि जो आपने ये ऑर्गन पढ़े हैं ना, mons pubis, majora, minora, vestibule, इन सारी चीज़ों को ब्लड सप्लाई कहाँ से मिलती है, ठीक है। अगर आपने हार्ट वाला चैप्टर अच्छे से पढ़ा है, मैंने आपको सारी आर्टरीज और ये सब कुछ अच्छे से करवाया है। हमने आयोटा के बारे में पढ़ा था, ठीक है। आयोटा क्या थी आपकी, एक असेंडिंग थी, ये आर्क बन रही थी यहाँ पे, ये डिसेंडिंग आयोटा थी। डिसेंडिंग आयोटा जब थोरेसिक कैविटी में आती है तो थोरेसिक आयोटा बन जाती है, एब्डोमिनल कैविटी में आती है तो एब्डोमिनल आयोटा का रूप ले लेती है। तो जो आपकी एब्डोमिनल आयोटा है, ठीक है, जब वो आपके ये पेल्विस रीजन में आएगी तो वो एक कॉमन आर्टरी का वो ले लेती है आपका, दो में डिवाइड हो जाती है, एक फिमोरल आर्टरी में, एक कॉमन इलियाक आर्टरी में। इलियाक आया है इलियम बोन के लिए, ठीक है। तो इलियाक आर्टरी में वो कन्वर्ट हो जाती है। यहाँ से इलियाक आर्टरी की दो ब्रांचेस निकलती हैं, एक इंटरनल एक एक्सटर्नल, ठीक है। जो एक्सटर्नल वाली है वो आपकी इनको सप्लाई करती है आपकी, वही आपकी डिवाइड होती है फिमोरल में, ठीक है। फिमोरल आर्टरी बनती है, फिमोरल आर्टरी जो फीमर बोन को सप्लाई करती है, ठीक है, उसकी एक ब्रांच निकलती है सब क्यूटेनियस आर्टरी। क्यूटेनियस यानी जो स्किन को सप्लाई करे, ठीक है, वही उसी की एक ब्रांच क्यूटेनियस आर्टरी की आपकी external genitalia को सप्लाई करती है। प्लस कॉमन इलियाक आर्टरी की इंटरनल ब्रांच आपकी कन्वर्ट होती है पुडेंडल आर्टरी में। अब आपको समझ आया पुडेंडल आर्टरी क्या करती है, मेन ब्रांच होती है ये आपकी, ठीक है। ये मेन ब्रांच आपकी सप्लाई करती है किसको, ये मेन ये मेन ब्रांच आपकी सप्लाई करती है उसको, जो आपके external genitalia के ऑर्गन है। पुडेंडल इसलिए आया क्योंकि external genitalia का दूसरा नाम क्या था आपका, पुडेंडम, ठीक है, उसी के नाम से आर्टरी बन दी पुडेंडल आर्टरी, ठीक है। ये आर्टरी आपकी किसको सप्लाई करती है, फीमेल के external genitalia को। अब जो ये तो आपने आर्टीरियल सप्लाई पढ़ ली। आर्टीरियल सप्लाई में क्या होगा, abdominal aorta common iliac artery में कन्वर्ट होगी, उसकी इंटरनल ब्रांच पुडेंडल आर्टरी में कन्वर्ट होके आपके majora, minora, vestibule, mons pubis, इन सब को सप्लाई करेगी। एक तो ये आ गई मेन आर्टरी, और इसके साथ फिमोरल आर्टरी की भी एक ब्रांच क्यूटेनियस आर्टरी आपकी सप्लाई करेगी external genitalia को। यहाँ पे जो वीनस सप्लाई होगी वो कौन सी होगी, वीनस सप्लाई वेजाइनल प्लक्सेस बनेगा। प्लक्सेस का मतलब होता है गुच्छा, वेन्स का गुच्छा आपका वेजाइना के अंदर बनता है, और जैसे पुडेंडल आर्टरी है वैसे एक पुडेंडल when होगी जो वीनस रिटर्न लेके जाएगी, ठीक है, जो वीनस ब्लड को कहाँ लेके जाएगी, वापस आपकी हार्ट तक लेके जाएगी। तो ये आपकी सप्लाई थी एक्सटर्नल ऑर्गन्स को, ठीक है। नेक्स्ट हम जो इसके बारे में पढ़ेंगे वो पढ़ेंगे आपका किसके बारे में, इंटरनल ऑर्गन्स के बारे में, इंटरनल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन के बारे में। ये आर्ट मतलब अगर आपको पूरा याद नहीं रखना है तो सिर्फ आप इतना भी याद रख सकते हो, पुडेंडल आर्टरी होती है, एक पुडेंडल when होती है जो external genitalia को सप्लाई करती है, ठीक है। नेक्स्ट आपको पढ़ना है किसके बारे में, इंटरनल ऑर्गन्स के बारे में। ये एक अलग सा डायग्राम है जिसके अंदर मैं आपको सारे इंटरनल ऑर्गन दिखा देती हूँ, ठीक है। सबसे पहले ये आपकी, ये जो ऑर्गन आपको दिखा रखा है ये आपकी वेजाइना होती है, ठीक है। इंटरनल वेजाइना जो आपको बाहर से नहीं दिखती है, ठीक है, ये वेजाइना होती है, ठीक है। वेजाइना आपकी आगे जाके कन्वर्ट होती है। ये आपका सारा क्या है, यूट्रस। यूट्रस के चारों तरफ, दोनों तरफ क्या होती है आपकी फेलोपियन ट्यूब। फेलोपियन ट्यूब किसके साथ अटैच होती है आपकी, ओवरी के साथ। देखो अब ओवरी यूट्रस के साथ भी कनेक्टेड है और फेलोपियन ट्यूब के साथ भी। अब वेजाइना के आगे की तरफ जो ऑर्गन होता है वो कौन सा होता है आपका, यूरिनरी ब्लैडर, ठीक है, यूरिनरी ब्लैडर होता है। ये जो ऑर्गन आपको दिखाया गया है ये ब्लैडर है। और वेजाइना के पीछे की तरफ जो ऑर्गन होता है ये आपका क्या है, रेक्टम, ठीक है। ये आपको पता होना चाहिए। ये क्या है आपकी वेजाइना, यूट्रस, फेलोपियन ट्यूब और आपका ओवरीज। और वेजाइना के आगे एंटीरियर में क्या होगा, यूरिनरी ब्लैडर, पोस्टीरियर में क्या होगा आपका रेक्टम। ये आपको वेजाइना के आसपास के ऑर्गन्स बताए जा रहे हैं, ठीक है, आगे पीछे ये आपको याद रखने चाहिए। अब एक चीज़ देखिए, ये जो है ये आपको जो ये ब्लू ब्लू ही क्या कलर है, ये कलर का मेरे को नहीं पता जो भी है ये, लेकिन ये जो आपको लाइन पता चल रही है ये लाइन है, ये आपकी पेरिटोनियम की है। पेरिटोनियम अगर आपने ध्यान से कभी पढ़ी हो, पेरिटोनियम क्या होती है, जो आपकी एब्डोमिनल जो कैविटी है उसको कवर करके रखती है, वो लेयर होती है आपकी पेरिटोनियम। टोन वर्ड हम पेट के लिए यूज़ करते हैं, पेरी मतलब चारों तरफ, एब्डोमिनल कैविटी के चारों तरफ जो लेयर होती है उसको पेरिटोनियम बोलते हैं। वही लेयर आपकी कुछ आपके यूरिनरी ब्लैडर के हिस्से को कवर कर लेती है, आपके यूट्रस को कवर कर लेती है, प्लस आपके रेक्टम को भी कवर कर लेती है, ठीक है। अब देखिए जो आपका ये एक स्पेस बन रहा है यहाँ पे, एक स्पेस यहाँ पे बन रहा है, एक स्पेस यहाँ पे बन रहा है, जो आपकी पेरिटोनियल फोल्ड प्रेजेंट होती है यूरिनरी ब्लैडर और आपकी यूट्रस के बीच, ठीक है। तो आप इसको क्या बोलोगे, ये बोलोगे आप इसको you यूट्रोवेसिकल पाउच, ठीक है। वेसिकल जो वर्ड है वो यूरिनरी ब्लैडर के लिए यूज़ किया जाता है साइंस की लैंग्वेज में। यूट्रो मतलब यूट्रस और वेसिकल यानी ब्लैडर, इन दोनों के बीच में पाउच बन रहा है किसका, पेरिटोनियल कैविटी का, पेरिटोनियम लेयर का। इस पाउच को आप क्या बोलोगे, यूट्रोवेसिकल पाउच, ठीक है। क्या देखने को मिल सकता है अगर इनके बीच में एबनॉर्मल कनेक्शन भी आपको देखने को मिल सकता है। यहाँ पे एबनॉर्मल कनेक्शन जब देखने को मिलेगा वेजाइना और ब्लैडर के बीच अगर एबनॉर्मल ओपनिंग, मैंने आपको रेस्पिरेटरी के अंदर एक फिस्टुला बताया था, फिस्टुला वर्ड क्या था आपका, एबनॉर्मली ओपनिंग हो जाए, अगर वो आपकी एबनॉर्मल ओपनिंग आपको यहाँ ब्लैडर और वेजाइना के बीच भी देखने को मिल सकती है, ठीक है। अगर यहाँ पे वो देखने को मिलती है तो वेजाइना के थ्रू आपको यूरिन भी पास आउट होता हुआ देखने को मिल सकता है।
देखिए ये यूरिथ्रा है, ये तो ये यूरिथ्रल ओपनिंग होगी यहाँ पे, ये वेजाइनल ओपनिंग होगी। अगर इन दोनों के बीच में फिस्टुला बन जाए, ठीक है, उसको आप क्या बोलोगे, वेसिको वेजाइनल फिस्टुला, ठीक है, ये, ये क्या बोलोगे, वेजाइनो वेसिकल फिस्टुला, ऐसा कुछ वर्ड यूज होता है इसके लिए। और ये आपका इस यहाँ पे भी बन सकता है वो फिस्टुला, नॉर्मल कनेक्शन आपका वेजाइना और रेक्टम के साथ भी बन सकता है, तब आपको वेजाइना से स्टूल पास आउट होता हुआ देखने को मिल सकता है ऐसी कंडीशन में। अगर ऐसा आपको आपकी प्रैक्टिकल फील्ड में कभी देखने को मिले, वेजाइनल ओपनिंग से यूरिन या फिर वो देखने को मिले आपको, वैसे तो वेजाइनल ओपनिंग से सिर्फ ब्लड आता है ड्यूरिंग मेंस्ट्रुएशन और कुछ नहीं आना चाहिए। अगर वेजाइनल ओपनिंग से आपको यूरिन आता हुआ देखने को मिल सकता है या फिर स्टूल, तो ये एक एबनॉर्मल कंडीशन है, आपको तुरंत डॉक्टर के पास जाना चाहिए और चेक करवाना चाहिए, ठीक है, या क्योंकि इन दोनों के बीच में एबनॉर्मल कनेक्शन बन चुका है, ये आगे पीछे इसके प्रेजेंट होते हैं। अगर एबनॉर्मली स्ट्रक्चरल डिफेक्ट है या फंक्शनल कोई डिफेक्ट हो गया है, उसकी वजह से आपको ये चीज़ें देखने को मिल सकती हैं। और एक, ठीक है, तो ये एक डिजीज कंडीशन से रिलेटेड एक बात थी जो आपको पता होनी चाहिए कि इनके बीच कनेक्शन बन सकता है। ये एक एग्जाम्पल था जो मैंने आपको फिस्टुला वहाँ पढ़ाया था। यहाँ ये हमने पढ़ लिया यूट्रोवेसिकल पाउच क्या था, ये क्या था आपका एक कैविटी लाइक स्ट्रक्चर पाउच बन रहा था आपका, पेरिटोनियल पाउच बन रहा था यूट्रस और आपकी यूरिनरी ब्लैडर के बीच में। ये एक पाउच बन रहा है कहाँ पे, यहाँ पे यूट्रो और किसके बीच में, आपके रेक्टम के बीच में। इस पाउच को आप क्या बोलते हो, पाउच ऑफ डगलस, ठीक है। ये कुछ वर्ड्स हैं जो आपको अपने लाइफ के अंदर समझने चाहिए या पता होना चाहिए इनके बारे में। जब आपका यूट्रस और इसके बीच में बनने को देखने को मिलेगा, रेक्टम के बीच में जब आपको पाउच बनता हुआ दिखता है, उसको पाउच ऑफ डगलस बोलते हैं, ठीक है। ये आपने नाम ही सुने होंगे आज तक। ये आपकी सैक्रम दिखाई गई है, ठीक है, और क्या दिखाया गया आपको, सैक्रम दिखाई गई है, ठीक है। ये आपकी पीछे की तरफ से हड्डी होगी। सिम्फाइसिस प्यूबिस ये रहा आपका, ठीक है। अब देखिए जब प्रेग्नेंट होती है एक लेडी तो ये यूट्रस का साइज़ बढ़ता जाता है, तो वो प्रेशर किस पे बढ़ता जाएगा, यूरिनरी ब्लैडर पे, इसीलिए बार बार यूरिनेशन की लगी रहती है एक फीमेल को जो प्रेग्नेंट होती है, क्योंकि इसका साइज़ अभी इसका साइज़ फिफ्टी ग्राम होगा, पूरी प्रेगनेंसी के दौरान ये वन थाउजेंड ग्राम का हो जाता है, ठीक है। तो तब पूरा प्रेशर किसके ऊपर पड़ता है आपका, इसके ऊपर और पीछे की तरफ, ठीक है। ये साइज़ कम हो जाएगा तो आपको वो कॉन्स्टिपेशन की दिक्कत देखने को मिलेगी और यहाँ पे बार बार यूरिन जाना पड़ेगा उस लेडी को, ठीक है, बार बार वॉशरूम जाना पड़ता है उस लेडी को। पीछे की तरफ प्रेशर पड़ने की वजह से क्या होता है, कॉन्स्टिपेशन होती है, और आगे की तरफ प्रेशर पड़ेगा, दोनों तरफ ही इक्वल प्रेशर ये डालेगा आपका, ठीक है। तो ये इसके बारे में था। बाकी हम डिटेल में आपके कौन कौन से external genitalia के ऑर्गन हैं वो हम नेक्स्ट लेक्चर के अंदर पढ़ेंगे, ठीक है। Thank you guys.